Hello to all my beautiful souls, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल में। एंड डियर फ्रेंड्स, आज फिर से मैं एंजल गाइडेंस लेकर आई हूँ सभी के लिए, गुरुवार स्पेशल साईं बाबा जी के मैसेज। लेकिन उससे पहले हमारा एक रिचुअल। ओम साईं राम, ओम साईं राम, ओम साईं राम, ओम साईं राम, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। Thank you God, thank you angels, thank you so much universe, thank you. Please बताएं आज मेरे लिए और मेरे व्यूअर्स के लिए आपका क्या संदेश है, क्या मैसेज है, ऐसी कौन-कौन सी उनके जीवन की कठिनाइयाँ हैं, परेशानियाँ हैं जिनसे निजात पाने के लिए आप उनको आज संदेश देने वाले हैं। Thank you Baba, thank you Baba. Om Sai Ram, Om Sai Ram, Om Sai Ram. Thank you, thank you, thank you. Thank you. Bottom of deck उत्सव। तो शुरू करते हैं हम सबसे पहले वाले मैसेज से। डियर फ्रेंड्स, जो सबसे पहला मैसेज है वो है पवित्र पुस्तकें पढ़िए। आपने जो भी सीखा है उसे व्यवहार में उतारिए और आपकी जानकारियों को ज्ञान में बदल दीजिए। तो डियर फ्रेंड्स, यहाँ पर ये जो मैसेज निकल कर आया है वो ये है कि जो भी व्यूअर्स हमारे ये वीडियो देख रहे हैं उन्होंने कुछ ना कुछ अपने जीवन में ऐसा ज़रूर सीखा है, ज़रूर जाना है, ऐसा ज्ञान प्राप्त किया है जो वो दूसरों को दे सकते हैं, दूसरों को मार्गदर्शन कर सकते हैं, दूसरों को उनके जीवन में आई हुई परेशानियों से निजात पाने के लिए मार्गदर्शन दे सकते हैं। तो यहाँ पर बाबा का मैसेज है कि आपने जो भी सीखा है उसे अपने व्यवहार में उतारिए और अपनी जानकारियों को ज्ञान में बदल दीजिए। आपने जो सीखा है डियर फ्रेंड्स उसको दूसरों को भी सिखाइए।
अगला है भरोसा और आस्था। आपके भय तथा चिंता से भी मजबूत आपकी आस्था हो। तो डियर फ्रेंड्स, अक्सर हम लोग कोई भी काम करते हैं तो उसमें डाउट हमें पहले घेर घेर लेता है कि हमारा ये काम सफलतापूर्वक होगा या नहीं होगा, और हम अक्सर इसी माइंडसेट के साथ काम शुरू करते हैं कि पता नहीं क्या होगा। तो जो हमारी ये थॉट है ये सबसे पहले रोड़ा बन जाती है हमारी सफलता में, और रोड़ा बन के ये कामों को अटकाती रहती है। तो डियर फ्रेंड्स, आपकी जो आस्था है, आपका जो विश्वास है वो मजबूत होना चाहिए। आपके मन में जो भय है उसको निकाल फेंकिए, जो डर है उसको निकाल फेंकिए, और आपकी आस्था और आपका विश्वास बहुत ज़्यादा होना चाहिए भगवान पर भी, और आपका जो काम आपने शुरू किया है ईश्वर का नाम लेकर उस पर भी आप ये भरोसा रखिए कि आपका काम बहुत अच्छा हो रहा है और यूनिवर्स आपको कदम दर कदम हेल्प कर रही है, मदद कर रही है। अगला है मालिक की मर्जी। आपके साथ जो भी हो रहा है वह मालिक की मर्जी से हो रहा है, मुस्कुराते हुए उसमें से गुजर जाइए। तो डियर फ्रेंड्स, हमारी लाइफ में जो भी प्रॉब्लम्स हैं, आपकी लाइफ में जो भी परेशानियां हैं, जो कष्ट हैं, जो आप एक परेशानी से निकलते हैं तो दूसरी खड़ी होती है, अगर ये लगातार ऐसा बना हुआ है कंटिन्यूअस, तो आप ये सोचिए कि बहुत जल्द ये वाला फेज़ ख़त्म होने वाला है और जो कुछ भी हो रहा है वो ईश्वर की मर्ज़ी से हो रहा है। हो सकता है कि ईश्वर आपको कुछ ऐसा लेसन देना चाह रहे हैं, ऐसा सबक देना चाह रहे हैं जिसको समझकर आप दूसरों की भावनाओं को समझ सकें, सामने वाले के दर्द को समझ सकें, उसकी फीलिंग्स को समझ सकें और उस समझदारी के बाद आप उनके जीवन में हेल्प कर सकें, उनकी मदद कर सकें। तो जो भी हो रहा है वह आपके भले के लिए हो रहा है। अगर आपको अभी नहीं समझ में आ रहा है तो आगे चल के कुछ समय बाद आप जब ये कड़ियाँ जोड़ें जोड़ेंगे आपस में एक एक करके, तब आपको समझ में आएगा कि सारी चीज़ें डिवाइन के अकॉर्डिंग हुई हैं और भगवान जो करता है वो अच्छे के लिए ही करता है। अगला कार्ड है आप ब्रह्मांड हैं, तो हम ब्रह्मास्मि, अपने भीतर के ब्रह्मांड को तलाश कीजिए। तो डियर फ्रेंड्स, यहाँ पर अगर आप लोग मेडिटेशन करना चाहते हैं या फिर ऐसी वाइब्स आ रही हैं कि बहुत से लोग मेडिटेशन के बारे में जानकारी चाहते हैं, मेडिटेशन करना चाहते हैं, जुड़ना चाहते हैं, बट कहीं ना कहीं उनका मन जो है वो नहीं लग पाता है, वो मेडिटेशन में नहीं बैठ पा रहे हैं। तो डियर फ्रेंड्स, थोड़ा-थोड़ा करके अपना वक्त निकालिए। पहले आप पाँच मिनट से शुरू करिए, पाँच मिनट बैठिए एकांत में, अपने आप से जुड़ने की कोशिश करिए। कोशिश करिए कि आपके अंदर जो हलचल है, आपके अंदर जो आवाज़ है, ब्रह्मांड की आवाज़ है, उसको आप सुनने का प्रयास करें।
और धीरे धीरे ऐसे ही आपका मन लगने लगेगा और कुछ समय बाद आप खुद ही इस चीज़ को रियलाइज़ करेंगे कि जब आप अकेले बैठते हैं एकांत में तो आपको अंदर से इतनी पीस महसूस होती है जितनी बाहर की दुनिया में नहीं हो सकती कहीं। तो आपके भीतर ही ब्रह्मांड है और अपने अंदर के ब्रह्मांड को तलाश करिए। आपके मन के जो भी क्वेश्चन हैं, जो आंसर हैं, जो परेशानियां हैं, उनका सबका एक ही इलाज है। ध्यान में उतरिए और अपने भगवान से जुड़िए और अपने सवालों के आंसर उनसे पा लीजिए। And dear friends, last but the not the least, आखिरी जो कार्ड है बॉटम ऑफ डेक है। तो ये कार्ड ये बता रहा है कि उत्सव उत्सव मनाया जा रहा है, खुशखबर, उत्सव मनाने का समय आ गया है। तो हो सकता है कि आपकी लाइफ में जो अभी तक प्रॉब्लम्स चल रही थी वो अब बाहर होने वाली हैं, वो प्रॉब्लम्स निकलने वाली हैं। साईं बाबा खुद से कह रहे हैं कि अब आपकी लाइफ में उत्सव मनाने का समय आ चुका है, खुशखबरी मिलने वाली है आपको, लाइफ में अबंडेंस आने वाली है, प्रॉस्पेरिटी आने वाली है और टूटे हुए दिल जुड़ने वाले हैं। तो डियर फ्रेंड्स, ये थी मेरी आज की रीडिंग, गॉड गाइडेंस, भगवान के मैसेज। आई होप आप सबको पसंद आए होंगे। पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। आप अपना कीमती समय हमें देते हैं, इसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद। चैनल को जितना हो सके उतना शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। Thank you so much for watching.